तो है पोके फैंस वेलकम पैक टुद बर्न इडाउन चैनल जहां कर रहे थे हम लोग पोकेमोन का लारा अल्टिमेट रोम है का गेम प्ले और यार इस रोम हैक में अब हम लड़ने वाले हैं अपने एडवेंचर का सबसे पहला जिम बैडल और यार यह जिम बैटल होने वाला है ग्रास टाइप और इन चोटे मोटे ट्रेइनर्स को तो यार मैंने हरा दिया था इस जिम का डिजाइन सेथ औरिजिनल फायरेड के सेलेड़न जिम से लिया गया है और यार मैं लीड में अर्जून का रखूंगा क्योंकि उसके पास एक फ्लाइंग टाइप मूव है जो ह पहले पोकेमान क्या है और इसका पहला पोकेमान है श्रूमिस यार 15 लेवल का श्रूमिस इसके पास तो मैं यार दो पेक में तो यह नॉक आउट हो जाना चाहिए तो उसने यूज किया टैकल अटैक ओके तो अब उसने यूज कर लिया सूपर पोशन जो हर एक लीडर यू यूज क्या करता है यार देखते हैं इसके मूव सेट क्या है तो यार इसके पास एर कटर है और जहां तक मुझे याद यानमेगा का एर कटर नहीं एक बार पिकाचु को फेंट कर दिया था तो यार अगले एर कटर में तो अर्जुन नॉक आउट हो जाएगा इसलिए नॉक आउट और इन दो पोकेमों को हरा के हमने अपने रीजन का सबसे पहला जिम बैज जीत लिया है वंडर्फुल इसेंट इट है तो या कांजसेटी जीम चैलेंज हमने जीत लिया हमें मिल गया है बैज ऑफ से रेनिटी तो लेट्स गट आउट अप दे जिम गाइस और अपने एड्वेंचर को केर्यॉवरर रखते हैं ऑक ओके ऑके तो यह हमें अचा यह हमें गीगा ट्रेन यह तो खरुआ हम जिम के बाहर आ सकते हैं और चलिए निकलते हैं जिम के बाहर ओके गाइस तो जैसे हम जिम के बाहर आते हैं तभी हमें दिखते प्रोफेशर ओक और वह हमसे कुछ बात करते हैं तो लेट्स टॉक टू हैं इनिवेस आइवांट मैं गूड़ फ्रेंट ओके तो प्रोफेशर पर वोख हमें बता रहे हैं कि वो प्रफेसर ओक के साथ मिले थे और अज्व ने हमारे लिए तीन स्टार्टर पोकेमोंवान भीज है जो है स्टार्टर पोकेमोंस अफड़ कांटो चार्मैंडर स्क॥ टल और बल्वसौर तो देखतें इन तीनों में से हम किसे सेलेक्ट करते हैं सो गाईज', हमारे पास पहले ही एक तब मैं चार में को सेलेट कर लेता हूँ या क्यूकि तब हमारे टीमे v Brzo G.M Χ想 योगा जिसके पास चले गहें पता नहीं कैसे मगर उस तीज़ को छोड़ते होगा तो अब हम चारमेंडर को चेक आउट करते हैं जो एक 12 लेवल का चारमेंडर है और यार इसे लगता है मुझे काफ़ी ट्रेनिंग देनी होगी तो इसके पास था एक औरन बैरी जो मैं यार अभी के लिए रख देता हूं मगर यार क्योंकि यह ट्रेनिंग बैटल में भी उस कंजूम कर लेता है तो यार वह कुछ फाइदर नहीं होता है यहां पर है एक ट्रैवलर के पास एक कट हम को दोकि यह उसे चाहिए होगा इस क्या बोलते हैं लिए इस टम सोची सकते हो इसलिए इन्हों ने हमारी हेल्प लेकर यहां से आगे बढ़ चुके हैं और मैं को ठो तोड़ा वो ट्रेन कर लूँगा यहां पर कांजा वुड्स में तो या गाइस हमारा चारमेंडर अब लेवल 16 पहुंच गया है और सायद अब वो इवाल्व हो गया है और यार इसी सहर में एक नेम रेटर भी है तो मैं यार उसके पास जाके अपने चारमेलियन को एक और अब हम यहां से आगे बढ़ते हैं यहां पर भी च्छोटे मोटे ट्रेनर बैटल्स होने वाले हैं तो इनसे भी हम लड़ लेते हैं तो गट सम्चीब एक्सपिरियंस और यहां से आगे बढ़ते हैं यार यहां पर काफी सारे अच्छे ग्राइस टैप gráfic बोल रहा हूं twitter वातर टाइब्हान चाहिए हैं तो तूम यहां से ले सकते और यहां पर हमें मिलियक ब्रोकन बाइक और इस बाइक को यार हमें लेकर जाना होगां इस साइकल साप में और यहां पर सिर्फ 500 पोके डॉलर में हमारे इस बाइक को या ठीक कर देंगे तो 500 रुपए यह हमसे ले चुके हैं और हमारे बाइक बिल्कुल ठीक हो गया है और यार मैंने यहां पर वाइगो पात में थोड़ी बहुत फिशिंग की थी तो मुझे एक शेल्डर मिल गया है जिसका मैंने रॉय निकनेम दे दिया है उससे कुछ कनेक्शन है यह मतलब वो इवाल्वो के क्लॉइस्टर बनेगा तो क्लॉइस से थोड़ा बहुत राइम करता है रॉय इसलिए मैंने उसे रॉय दे दिया है तो यार इस प्लेट्रों में हमें टोटल चार पोकेमोंस की टीम हमने बना लिए जो काफी अच्छी है यार सेकेंड जीम से पहले ही चार पोकेमोंस की टीम तुम समझ रहे हो तो यहां हम लोग यहां पर पहुंचके हैं मौसडीप के वर्ड में और यहां पर एक यार पिकाचु भी है उसके पास मैं आता हूँ पर उससे पहले मैं दिखा देता हूँ कि यहां पर एक जो है पता नहीं क्या बोल रहा है वह हमारे टीम को जाइन करना चाहता साथ कुछ बैजेस जीतने वाद वह हमें टीम को जाइन कर ले तो अब हम यार इस मौसडीप के वर्ड के अंदर जाते हैं और यहां पर भी छोटे मोटे पोकेमों बैटल्स होने वाले हैं तो मैं चैनले हो गया है और इसका अगला पोकेमोन है एक राइहां अच्छा राई होड फार्जाच और नाम होता है राई डॉन और इसके बाद यह इसका आखली पोकेमोन है ड्रिलबर ऑगे तो ट्रिलबर को भी हम लोग कर लेते हैं नॉक आउट और बढ़ते इस एडवेंचर म यहां पर आगया कार्विंग जो एक फैरी रॉक टाइप पोकेमॉन मगर अभी हमसे इसे कोई काम नहीं ओके यहां पर फिर से बाटल होने वाला तो यहां जल्दी से इसे हराते हैं इसके पास स्टील टाइप पोकेमॉंस है ओके यार अरजुन तो यार क्लिक नोगआओट नहीं कर पाता है जल्दी से ओके मैं आरा में स्विच करके इंबर आटेक से इंड़े जल्दी से नौकआओट करता हूं जो रहा दिया है और यहां पर यार एक ऐटम है न हीड़न आइटम है जलो देखते हैं यह यह क्या है या वेल्स सारे खरीज लियां तो यार एक समय आएगा कि मेरे पास पोके बाल खरीदने के लिए पैसे नहीं रहेंगे तो याप मैं यहां से आगे बढ़ता हूं ओके यह एक स्केप रोप और यहां पर यार कितने सारे पोकेमोन बैटल्स होने बारे यार इसमें पागल करतेंगे यह तो और या गाइस पागल होने से मुझे याद आया कि मेरे चैनल में 200 सब्सक्राइबर कंप्लीट हो गए हैं सो थैंक्स फ़र यूर्स सपोर्ट गाइस और यार इ यही बात थी हमारी और यहां पर यार कितने यह वाइड को किमॉन से आपक हूं ऑके तो पीछे से आ गई है मैं जो अब साथ हमसे बैटल करेगी में में करते हुए तो चलो इसे हराते हैं और देखते हैं इसका पहला पोकेमोन क्या है सो हर फर्स्ट पोकेमान शुरूमी यह सबके पÁस पहला पोखमां स रूमी सी क्यों रहता यार जो जिमम लिडर के पास पहु चैसिता अंदर भी काफी जनों से बैटलस कर सकता हों उलो के पास नहीं कर पाएगा पा्याइज होगा ओके चलो यूज और स्टन्स करके उसंस्ने को नॉक ऑट कर दिया है है ओके तो अगला पोकेमान नुमेल तो मैं यार रॉइ में स्विच कर लेता हूं क्योंकि मुझे पता है यार यह ग्राउंड फायर टाप पोकेमान आने वाला है सो वाटर गान नॉकाउट कर देगा उसे और यार आप में से काफी लोग मुझे कह रहते कि यार तुम लोग तुम सेट सेटिंग में क्यों ने खेलते हैं शिफ्ट सेटिंग में क्यों खेलते हो यार अगर मैं सेट सेटिंग में खेलूंगा ना मेरे लगवक हर एक पोकेमान होते रहेंगे इन पूरे केज में क्यूंकि यार मैं इन केव से बार बार निकल करने नहीं जाता हूं मैं एक ही मतलब यही पोकेमों से लेके पूरे केव से बाहार निकलता हूं और मेरे पास इन्हें पैसे भी तक नहीं आए कि मैं हीलिंग आइटम्स पूरे स्टैक कर सकूँ सो या अभी तक तो मैं शिफ्ट सेटिंग में खेलूंगा फिर आगे देखते हैं हम लोग सेट में स्विच कर लेंगे और हां यह में जो है ना यह इतनी बेसरम है इसने हमें एक फ्लैश अचम दिया और देते हुए ऐसे गिफ्ट दो यार यह क्या बोलती है कि कनलारा में ऐस थैंड्क्स वर वाचीन